नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का examachievement में। मैं करुणा इस वीडियो में आप सभी के लिए लेकर आई हूँ CLASS11TH का Physicaleducation का सेकेंड टर्म का syllabus, थ्योरी और प्रैक्टिकल का दोनों। तो दोस्तों पहले बात कर लेते हैं थ्योरी की। तो थ्योरी में इस बार आपके सेकेंड टर्म में आने वाला है unit number 4 physical education and sport for C W S N. ये जो सी डब्ल्यू एस एन वाले स्पेशल बच्चे हैं ये उन लोगों के लिए syllabus है। इसके अलावा यूनिट 5 जो योगा है आपका उस पर, और जो उसके, अ, पॉइंट्स हैं जो आएंगे जैसे meaning and importance of yoga, elements of yoga, asana, pranayama, meditation, तो ये सारी चीज़ें यूनिट 5 से। यूनिट 6 है आपकी physical activity and leadership training. इसके अंदर आपकी leadership qualities, role of leaders, आपका ऑब्जेक्टिव, मीनिंग, ये सब आ जाएगा। चैप्टर नंबर 9 है आपका साइकोलॉजी एंड स्पोर्ट्स। इसके अंदर आपकी डेफिनेशंस, इम्पोर्टेंस, ये सब इस चैप्टर से पूछा जाएगा टर्म सेकंड में। चैप्टर नंबर 10 से आपका आएगा training and doping in sports. इसके अंदर मीनिंग, कॉन्सेप्ट्स, प्रिंसिपल्स, क्लासिफिकेशंस, ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी यूनिट 10 से। तो थ्योरी में आपके दोस्तों आने वाले हैं चैप्टर नंबर 5, 6, 9 और 10। 7 और 8 आपका टर्म फर्स्ट में आ चुका है। तो सिर्फ 4 यूनिट्स हैं जो आपकी आने वाली हैं। इसके अलावा एक C W S N students के लिए है यूनिट 4। तो ये था आपका थ्योरी का syllabus. अब बात कर लेते हैं प्रैक्टिकल की, जो कि आपका होगा, अ, प्रोजेक्ट फाइल 5 मार्क्स की, डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ फिटनेस एक्टिविटी और योगा 5 मार्क्स का, और आपका वा-, अ, वाइवा रहेगा 5 मार्क्स का। तो इस तरह से 15 नंबर का आपका प्रैक्टिकल रहेगा और 35 मार्क्स की आपकी थ्योरी रहेगी, जैसा कि आपका टर्म फर्स्ट में भी था। दोस्तों आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए बने रहें मेरे साथ। धन्यवाद दोस्तों।